जब विधाता ने सृष्टि की तो उसने भरण पोषण के लिए भी वैरायटी ऑफ प्राकृतिक संसाधनों का भी निर्माण किया। यह असीमित तो नहीं है, पर प्रचुर मात्रा में है। उनका हम सदुपयोग करें तो सभी प्राणियों की आवश्यकताएं पूरी हो सकती हैं। इस पर सभी का समान रूप से अधिकार भी है। संतुष्टि का कामनाओं के साथ गहरा संबंध है। जब किसी व्यक्ति की कामनाएं अनंत होती हैं तो उससे दुनिया में असंतोष आता है और असमानता भी आती है। नेचर के पास इनफ संसाधन होने के बावजूद भी कमी हो जाती है। संतुष्टि ही मनुष्य की बढ़ती कामनाओं के नियंत्रण का सबसे बड़ा मंत्र है। इसकी पुष्टि हमारे शास्त्रों में भी बार बार कही है कि बिना संतोष के जीवन बेकार है। किंतु कामनाओं पर लगाम तब तक नहीं लगाई जा सकती जबकि समाज संतुष्टि का पैमाना निश्चित नहीं करेगा। श्री रामकृष्ण परमहंस कहते थे, सफलता का पैमाना दुनिया तय करती है हमारे लिए, किंतु संतुष्टि का पैमाना हमें स्वयं को तय करना पड़ेगा। इसलिए विवेकशील व्यक्ति दूसरों की जरूरतों को ध्यान में रखकर अपनी संतुष्टि का पैमाना तय करे, तभी हम कह सकते हैं सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया का मंत्र सफल होगा। संतुष्टि बहुत जरूरी है। इसलिए कोई श्रम करके भी निर्धन है और कोई बिना श्रम करे ही धनवान है। तो ये मिसमैनेजमेंट को हटाकर हमें सेल्फ संतुष्टि पर ध्यान देना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, ध्यान।